दवाइयाँ खाने के बाद ये खाली हो चुके Wrappers सबके घर में होंगे, किसी के घर में कम, किसी के घर में ज़्यादा। मेरे घर में थोड़े से आयुर्वेदिक ज़्यादा मिलेंगे क्योंकि आयुर्वेदिक दवाइयों का इस्तेमाल हम लोग ज़्यादा करते हैं। तो अगर आपने संभाल के रखे होंगे तो अभी इस्तेमाल करिए, वरना वीडियो को सेव करके रख लीजिए आगे के लिए। नमस्कार, Jugaadu Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत करते हैं आज के यही dawaiyonkewrapperswrappers। आपके पास गोल हैं, लंबे हैं, ओवल हैं, किसी भी शेप के हैं, लेके आइए। पर हाँ, लेने जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल की घंटी बजा दीजिए, इसके बाद ऑल का बटन दबा दीजिए। फिर एक छोटा सा काम और, सभी अपनों को शेयर भी कर दीजिए, जिससे कि आपके साथ साथ वो लोग भी इन दवाइयों के Wrappers का एक बेहतर सदुपयोग कर सकें। बैक साइड में जो दवाइयों को रोकने के लिए जो पन्नी लगाई जाती है ना, उस पन्नी का कुछ हिस्सा अगर इनमें बाकी है तो वो हम लोग निकाल देंगे। और अगर दवाइयाँ निकालते वक्त ये कुछ पिचक गए हैं तो इनको अपना उंगली डाल के सीधा कर सकते हैं, या आप कोई मोटा पेन ले लीजिए, कोई भी चीज़ ले लीजिए जिससे कि ये पिचके हुओं को आप सीधा कर सकें। लीजिए भैया, हो गए। बस अब इनको ऐसे हम लोग उल्टा करके रख लेंगे। और क्या करेंगे, जहाँ जहाँ पर इनमें गोलियाँ भरी थी वहाँ वहाँ पर हम लोग अपनी ये वाली गोलियाँ भर देंगे, है ना। छोटी बड़ी जैसी भी चाहिए आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं। किसी किसी में देखिए मैंने दो दो डाल दी हैं, है ना। तो यहाँ पर आप एक डालें, दो डालें, छोटी डालें, बड़ी डालें, सब कुछ अपने हिसाब से। अब यहाँ पर एक लिया मैंने वाइट कलर का carry bag, और ये carry bag तो सबके घर में पड़े होंगे। तो carry bag उठाइए और काटना कितना है, जितना हमारा ये दवाई का रैपर है उससे थोड़ा सा बड़ा, यानी कि इसका थोड़ा सा हिस्सा बाहर आ सके बस, है ना। ये लीजिए भैया, ये भी कट गए। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ फेविकोल। यहाँ पर आप अगर फेविक्विक लेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं, मेरे पास अभी नहीं था तो फेविकोल से भी काम हो जाएगा, पर बहुत ज़्यादा अच्छा फेविक्विक से होगा, है ना। और अपना जो ग्लू गन है उससे मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि बहुत मोटी सी लेयर उसकी लग जाएगी, इसलिए बस एक एक अपना ये carry bag का टुकड़ा हम लोग इस पे चिपका देंगे, अच्छे से दबा देंगे जिससे कि ये सारा चिपक जाए। बस इसी तरह से हम लोग सारे चिपका लेंगे और इनको रख देते हैं सूखने के लिए। तसल्ली से सूखने दीजिए। अगले दिन देखिए सूख के अच्छे से तैयार हो गए हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, अपनी सीजर उठाएंगे और एक एक करके इनको काट लेंगे। उसके बाद एक एक से हम लोग अपना एक्स्ट्रा वाला ये पोर्शन सारा काट के निकाल देंगे, तो सफाई के साथ ये हमारे कट के हो जाएंगे तैयार।
था ना? कितना आसान था। अब ये आपको क्या लग रहा है? जब आप बनाएंगे तो आपको खुद ही समझ आएगा कि ये हमारी आंखें लग रही हैं। आप कभी किसी अपने क्राफ्ट में गोल आंखें लगाते होंगे, किसी में ओवल लगाते होंगे, तो जो जो जिस जिस शेप के आपके पास रैपर्स हैं उतने शेप्स की आप आंखें बना सकते हैं। ये देखिए, किसी में आपको लंबी लगानी है लंबी लगा दीजिए, किसी में गोल लगानी है गोल लगा दीजिए, किसी किसी में दो दो बॉल्स डालनी है तो वो डाल दीजिए, है ना। और अगर काटते वक्त कुछ ये अलग हो जाता है तो इनको दोबारा से ऐसे आप चिपका भी सकते हैं। ये देखिए भैया, ढेर सारी आंखें बन के हो गई तैयार। अब इनका हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ओ सॉरी, आपको ये तो बताया ही नहीं कि आखिरकार ये बॉल्स मैंने कैसे बनाई। एम सील है ना अपना, बहुत थोड़ा सा एम सील, दस रुपये का पैकेट, और उसमें से भी बहुत थोड़ा हिस्सा यानी कि वन फोर्थ, तो ढाई तीन रुपए का आपका लग रहा है एम सील, और ढेर सारी आपकी आंखें बन के तैयार हो जाएंगी। बस दोनों को एक साथ मैश कर लीजिए और इनसे बना लीजिए अपनी बॉल्स। साइज आपका अपना चुना हुआ होगा, छोटी बड़ी जैसी बनाना चाहते हैं बना लीजिएगा, है ना। तो यही बॉल्स भरी थी मैंने पीछे। अब देखिए इसका एंड यूज भी देख लीजिए। बरसों पहले मैंने इस DIY को बनाया था, आप सभी को याद होगा। बस यहाँ पर देखिए आई बॉल इसकी वाइट है और अभी जो मैंने बनाया उनकी आई बॉल्स ब्लैक है। तो अगर आप भी थोड़ा सा कुछ क्राफ्ट करते हैं, कुछ अपना इस तरह से प्लांटर्स सजाना चाहते हैं, तो इस तरह से ढेर सारी अपनी आइज़ बना के रख लीजिए। जब आपको ज़रूरत हो तो इस्तेमाल कर लीजिए। अच्छी लगी हो तो लाइक करके ही जाइएगा। मिलती हूँ किसी अगले जुगाड़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।